इश्क की जंजीरों में गिरफ्तार हो न जाए, इश्क की जंजीरों में गिरफ्तार हो न जाए, प्यार हो न जाए तुझे प्यार हो न जाए, प्यार हो न जाए तुझे प्यार हो न जाए। तू अनजान मुसाफिर, दूर है तेरी मंजिल, रोक न ले तन्हाई, प्यार भरा ये दिल, जुल्फों के साए में, जुल्फों के साए में, जुल्फों के साए में बेकरार हो न जाए, प्यार हो न जाए तुझे प्यार हो न जाए। ये ये गाना है। कवनी नगरिया मोरा सैया जी के डेरा, कवनी नगरिया मोरा सैया जी के डेरा, सखी हो कि सखी हो कैसे जैबे नायन जान रे डगरिया राम, कैसे जैबे नायन जान रे डगरिया रामा। कवनी नगरिया, कवनी नगरिया, कवनी नगरिया मोरा सैया जी के डेरा, सखी हो कैसे जैबे नायन जान रे डगरिया राम, कैसे जैबे नायन। गजब गजब के लोग बजग में, स्वार्थ भइल समाज हो, दुख में कहाँ बा केहू संगतिया, ई दुनिया में आज हो। तो ये सांस जबुले बाटे आस तब ले बा, सिर्फ तोहरे हम इंतजार करी, मरे से पहले झूठ ना बोली, सिर्फ तोहरे से हम प्यार करी, गर्दन पर रखल छुरी बावे, गर्दन पर रखल छुरी बावे, एक मुलाकात जरूरी बावे।
जय हिंद, आप देख रहे हैं First Hindustan News चैनल, मैं हूं प्रवीण गुप्ता। आपको बता दें कि आप लोग तो कई बार देखते होंगे और सुनते होंगे कुछ कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपके दिल में लालसा ये रह जाती होगी कि काश ये दोबारा सुन पाते या काश इनको दोबारा देख पाते। जैसे कि आप लोग कहीं कहीं कुछ कुछ चीज़ें आप इंटरनेट पर स्वाइप अप कर देते हैं, जैसे कि आप अ, हो सकता है कि किसी का गाना सुनते होंगे, हो सकता है कि किसी का वीडियो सुनते होंगे, लेकिन आपको आज उस शख्स से मिलवाने वाले हैं जो कि कहिए कि मतलब एक स्टेज शो कर करके कहिए तो स्टेज शो किए हैं, कई मतलब आ, एक कई सीरियलों में एक्टिंग भी किए हैं और गाने भी गाए हैं, मतलब कहिए तो एक इनका अलग अंदाज है। और हमारे बस इनका एक परिचय करवाने का सिर्फ एक इतना ही मकसद है कि आप लोग कृपया इनके बारे में जान सके और इनको सपोर्ट कर सकें, क्योंकि आजकल जो देखा जाता है अश्लील अश्लील चीज़ें गा करके, गंदी गंदी चीज़ें गा करके मार्केट में लोग छा जाते हैं और अच्छे अच्छे जो कलाकार हैं जिनको मतलब कहा जाए तो पूरा देश जानना चाहिए, उनको कोई इंटरव्यू भी नहीं चलता है, उनको कोई सपोर्ट नहीं करता है, वो लोग आगे नहीं बढ़ पाते हैं। हालांकि अभी हमारे साथ मतलब कहिए तो एक Sufi Singer जी हैं, उनसे बात करने का हम प्रयास करेंगे और उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आपका स्वागत है और अपना परिचय एक बार दर्शकों को दीजिए।
नमस्कार, मैं Sufi Singer Ajay Dwivedi. आप जो भी मुझे देख सुन रहे हैं सबको दिल से नमस्कार करता हूं। और
अच्छा, आपने आपने अपने नाम के साथ Ajay Dwivedi जी, आपने अपने नाम के साथ Sufi Singer रखा, तो ये सूफी का मतलब क्या होता है?
ये नाम मैं रखा नहीं हूँ, मतलब मैं मुझे भी नहीं पता था कि सूफी होता क्या है, लेकिन जब मैं गाता था तो लोग ही मेरा नाम रख दिए सूफी। तो सूफी के मतलब मेरे नाम के आगे सूफी सूफी शब्द मतलब जुड़ गया, क्योंकि मैं कुछ ये है कि मतलब एक दुनिया से हट के मैं मतलब गाता था, गाने की कोशिश करता था। अच्छा कुछ अलग प्रकार के गीतें मुझे पसंद आती हैं अभी भी और कभी भी। लोगों का ये भी कहना आता है कि अजय भैया आप ये सब टाइप का गीत क्यों गाते हैं, वो सब गा, गाते थोड़ा बहुत सब हैं, लेकिन ज़्यादा मतलब मेरी दीवानगी चयन मतलब सूफी में ही रहती है। अच्छा लगता है, इसका माहौल ही कुछ अलग है। मैंने देखा है कि जिसको मतलब इतने कचड़े कचड़े गाना गाते हैं, जिनको तमीज़ नहीं है गाने की, वो लोग उनके सामने अच्छे सिंगर बैठते हैं तो ये नहीं कि थोड़ा सा हाल चाल हो जाए या कुछ सीखने का मौका मिल जाए, दो शब्द कुछ बातचीत करेंगे तभी तो कुछ अनुभव होगा। तो नहीं भाई, हमारा तो एक गाना हिट है भाई, हम तो स्टार हैं, ऐसे पैर करके बैठ गए।
मतलब ऐसे कुछ भी कुछ भी कहा जाए तो कुछ भी मतलब गा देना।
लेकिन हम लोग में वो नहीं है, हम लोग तो भाई अपने से छोटे को भी बाबू ही बोलते हैं और बड़े को तो भाई भगवान जैसा पूछते हैं, कोई भी हो। अभी भी हैं यहाँ पे दिलीप गिरी जी हैं, ब्यास जी हैं, हरिंदर ब्यास जी हैं, मनोज ब्यास जी हैं, ये लोग सामने पढ़ते हैं तो कभी आप पूछ लीजिएगा, यकीन नहीं होगा तो मैं नमस्कार करता हूँ। जबकि उनकी गायकी और मेरी गायकी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, लेकिन वो एक तरह से गुरु सम्मान है, ज़्यादा दिन से गाते हैं। ऐसी बात नहीं है, मैं कितना भी गाता हूँ तो उनमें भी इतना ज़रूर है कि कहीं ना कहीं जो हम में नहीं है।
अच्छा बहुत सारे लोग जो हैं गंदे गाने गा करके, अश्लीलता परोस करके कहा जाए तो आगे बढ़ जा रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
लेकिन आप जैसे अच्छे सिंगर कहा जाए तो आप लोग जो कि समाज को एक अलग दिशा देते हैं।
जी जी।
आपका चैलेंज करने वाला फ़ील्ड एक अलग है।
जी जी।
आपके चैलेंज को एक्सेप्ट करने वाला फ़ील्ड शायद बहुत ही कम है। उसके बावजूद भी आप लोग मतलब पीछे क्यों रह जाते हैं?
जी जी। अब इसका तो पता नहीं, या तो हम लोग का रफ्तार कम है या कुछ मतलब कुछ कमियां होती है अपने अंदर, सबके अंदर होती है, शायद मेरे अंदर भी होगी। लेकिन मैं अभी एल्बम नहीं गाया हूँ, एल्बम से कोई भी आगे बढ़ता है। किसी किसी का स्टेज का भी कोई गाना, जैसे गाना निकला था ना बजिया वैद क्या जाने मुझे दिल की बीमारी है, तो ये गाना काफ़ी मतलब आगे आगे की ओर बढ़ा इस गाने से। तो ये गाना नसीब फिल्म से, नसीब फिल्म में एक गाना है, किसी को भूलना चाहा ना जाने क्यों मेरे दिल पर मुझे तुम याद आते हो, इसी पे ही है। तो वही सब होता है, जब नसीब में आएगा तो ज़रूर मेरा भी कभी नाम आएगा। लेकिन ये है कि मतलब मौका कभी नहीं मिला मुझे एल्बम का, जैसे सबको मिल जाता है बड़ा बड़ा मौका गाने का। अब मान लीजिए एल्बम गाया जाएगा तभी ना आगे बढ़ा जाएगा, तो ऐसा कभी नहीं होता है।
मतलब कहा जाए तो आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिला जिस प्लेटफॉर्म को आपको तलाश था।
हाँ जी, यही।
मतलब कहा जाए तो आपको एक प्लेटफॉर्म चाहिए।
जी।
अगर कोई अपने एल्बम एल्बम आपके साथ बनाना चाहे तो आप उस प्लेटफॉर्म पे जाके अच्छा सा परफॉर्मेंस कीजिएगा, जिसकी वजह से आपके दर्शक सपोर्ट करना और चाहना स्टार्ट कर दें।
जी जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल यही बात है। बाकी यहाँ पे मतलब जो लोकल स्टूडियो है बढ़िया में है, उन्होंने मुझे गाने का मौका दिया था। एक दो गीत गाया था, सबने तारीफ़ किया था, लेकिन वो चल नहीं पाया कैसेट। तो
नहीं देखिए बिहार में अक्सर देखा जाता है कि भोजपुरी से संबंधित गंदी गाने गंदे गाने ही चल सकता है, जहाँ तक अभी जो चल रहा है।
तो फिर हाँ वही लोग लोग बोल रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा अजय भाई थोड़ा इधर उधर का गाइए, थोड़ा वो सब तनी कटावा में के गाओ ना। जबकि वो लोग देखते हैं कि मैं क्या गाता हूँ, उसके बाद ही पता नहीं कैसे बोल देते हैं पब्लिक कि ये गाओ ना वो गाओ ना। कभी मैं सपने में भी नहीं गा सकता हूँ वो सब गीत, कोई लाखों रुपए भी देगा, करोड़ों भी तो नहीं गाऊंगा।
लेकिन आप इस बात से भले ही इनकार कर रहे हो, लेकिन आज लाखों करोड़ों रुपए वही सिंगर कमा रहे हैं जो जो सिंगर गंदे गाने गा रहे हैं और वो गाने अपने परिवार में सुनने के लायक भी नहीं है।
जी। हाँ।
हाँ, ये तो बात है, लेकिन उसमें भी कुछ विचार अच्छा होना चाहिए। जैसे चंदन चंचल जी हैं, वो पता नहीं कोई ढोड़ी वाला गाना बहुत अच्छा उनका हिट हुआ, लेकिन उनके अंदर ये है कि थोड़ा बहुत घमंड नहीं है। मिले थे तो मैं जा रहा था, मैं पैदल जा रहा था मार्केट में किसी काम से, तो उधर से फोर व्हीलर से वो आ रहे थे, तो अभी स्टार बनने के बाद भी गाड़ी रोक के, अजय भाई मैंने आपको देख के गाड़ी रोका, कैसे हैं भाई, ठीक हो, हाल चाल पूछे, तो ऐसा मतलब होना चाहिए, उसको बोलते हैं सम्मान, क्योंकि उनको पता है कि अजय भाई भी गाते हैं, तो वो तो नहीं भूले। स्टार उसको बोला जाएगा कि जो मतलब आसमान में रह के ज़मीन पे भी जुड़े हुए लोगों को जाने।
और आजकल कहा जाए तो भोजपुरी में पवन सिंह जी और खेसारी लाल जी अभी कहा जाए तो कुछ कुछ सुधार कर रहे हैं, जिससे कि गाने अब थोड़े थोड़े अब अच्छे आने शुरू हो चुके हैं भोजपुरी में, वो भी बड़े स्टार की तरफ से।
हाँ जी, हाँ नहीं, पवन सिंह जी का तो जवाब नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब इकलौते सिंगर वही अच्छे लगते हैं भोजपुरी में। और हाँ, इकलौते।
इकलौते। अच्छा, आपको पसंद वही है सिर्फ?
हाँ, और नहीं आलोक कुमार जी भी हैं, वो भी मतलब गाते हैं आलोक कुमार।
अच्छा, पवन सिंह जी का कोई गाना अगर आप गाना चाहें तो दर्शकों को सुनाना चाहें तो?
क्यों नहीं, जरूर।
तो बिल्कुल।
सांस जबुले बाटे आस तब ले बा, सिर्फ तोहरे हम इंतजार करी, मरे से पहले झूठ ना बोली, सिर्फ तोहरे से हम प्यार करी, गर्दन पर रखल छुरी बावे, गर्दन पर रखल छुरी बावे, एक मुलाकात जरूरी बावे। ये सब।
ये आपने बहुत अच्छा अंदाज में और एक अलग अंदाज में गाया था।
जी जी।
और कहा जाए तो इसमें जो भी अभी चीज़ जो भी भोजपुरी में अश्लील चल रही है उससे हट करके था, तो इसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार आप थोड़ा सा आप जो Hindi Song है भोज जो कि मतलब भोजपुरी से कुछ अलग है, आजकल लोग हिंदी को ज़्यादा बेस्ट समझ रहे हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं, हिंदी बेस्ट है या भोजपुरी बेस्ट?
जी जी। हाँ जी, हाँ जी। नहीं, बेस्ट तो हिंदी ही है, लेकिन ह, लेकिन हमारी भाषा हमारी भाषा भोजपुरी है, तो मैं अपनी भाषा को भी तो ख़राब नहीं कर सकता।
हिंदी है। लेकिन हिंदी में सुने।
भोजपुरी में भी ऐसी बात नहीं, एक से एक गीत है। आपने सुना होगा जैसे कि गजब गजब के लोग बा जग में, स्वार्थ भइल समाज हो, दुख में कहाँ बा केहू संगतिया, ई दुनिया में आज हो। तो ये सब भोजपुरी में ये सब गीतें हैं, इसमें वजन है, यही इज्जत रखी है भोजपुरी की। जैसे ये गाना है, कवनी नगरिया मोरा सैया जी के डेरा, कवनी नगरिया मोरा सैया जी के डेरा, सखी हो कि सखी हो कैसे जइबे नायन जान रे डगरिया राम, कैसे जइबे नायन जान रे डगरिया रामा, कवनी नगरिया कवनी नगरिया कवनी नगरिया मोरा सैया जी के डेरा, सखी हो कैसे जइबे नायन जान रे डगरिया राम, कैसे जइबे नायन। ये सब तब आप बताइए कि ये ये खराब चीज़ है क्या?
जब कहा जाए तो ये वाला ओल्ड is गोल्ड नहीं, ये ख़राब नहीं है, लेकिन जिस तरह से कहा जाए तो हमारे पूर्वज जो गायक रहे हैं, जो भी सिंगर रहे हैं, ये जो भी व्यास रहे हैं, उन लोगों ने कहा जाए तो ओल्ड is gold बना करके गए हैं।
आप बताइए तो फिर? हाँ। जी जी। हाँ जी। हाँ, यही बात कहना चाह रहा था मैं भी।
ओल्ड is gold बना करके गए हैं, लेकिन आ, आप लोग उस पर मरते हैं, लेकिन आजकल जो भी आ रहे हैं उस गोल्ड को एकदम कबाड़ बना करके जा रहे हैं।
और हम लोग भी उसी पे मरते हैं। उन लोग को नहीं पता, लेकिन हम लोग, मैं ज़्यादा बड़ा नहीं हूँ, मतलब ज़्यादा उम्र नहीं हुआ, लेकिन फिर भी बचपन में कुछ यादें ऐसी हैं बचपन की, जब मेरी चार पाँच साल की उम्र थी उस टाइम का मेरे याददाश्त ताज़ा है, सब याद आती है। जब मैं चार साल की उम्र, तो उस टाइम से चार साल से लेके दस साल तक की उम्र उम्र में, मतलब छः साल के बीच मैंने देखा है कि बड़े छोटे की इज्जत पहले के लोग अपने से बड़ों के साथ क्या करते थे, कैसे सम्मान, सामने कोई दिखता नहीं था, अपने से बड़ों के सामने कोई बोलता नहीं था, मतलब वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो अपनों से बड़ों की मैं सम्मान करता हूँ, अपने से बड़ों की जो गायकी है उसको मैं संभाल के रखता हूँ, वही इज्जत से मतलब मैं चाहता हूँ कि ऐसा ही चलता रहे, मतलब मेरे बड़ों का नाम रहे, बुझे ना कभी भी, उन्हीं लोग को मैं ताज़ा करता रहता हूँ गा गा के।
ये आ, आप बॉलीवुड में आप बोले थे, हिंदी में बोले थे कि हिंदी हिंदी में क्या है कि मतलब हिंदी बेस्ट है, तो एक तरह से हिंदी में भी आ, भले ही गाने लोगों को अश्लील ना लगते हो, लेकिन उनकी जो ड्रेस डिजाइनिंग होती है भोजपुरी से कहीं ज़्यादा अश्लील होती है।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
आपने शायद इस चीज़ पे गौर ना किया हो, लेकिन ऐसा होता है।
वैसे तो मैं ड्रेसों पे ध्यान नहीं देता हूँ, मैं गाने पे ध्यान ध्यान देता हूँ। मेरा स्टेज शो देखिएगा कभी भी आप, मतलब ये भी बात मैं गौर नहीं किया, मतलब कुछ मेरी चाचियों ने, जो आंटी जी लोग हैं जो देखी थी, वो एक बात उन्होंने बोला था कि अजय तुम्हारा नज़र तो यार गाने पे ही है, वो इतनी अच्छी अच्छी डांस कर रही है, उनके तरफ तुम देख ही नहीं रहे हो। तो वही बात है, मैं ड्रेस पर नहीं देखता हूँ, मैं सुर पे मेरा ध्यान रहता है, कौन कैसा गा रहा है मैं वो सब देखता हूँ, गायकी देखता हूँ, ड्रेस नहीं कभी देखा हूँ। तो इसलिए मैं इसके बारे में कोई टिप्पणी करना नहीं चाहूँगा।
एक बार चलिए कोई बात नहीं।
हाँ
आ, आ, आप थोड़ा सा जो बॉलीवुड के या जो हिंदी के Song है जो गा करके सुनाना चाहें और थोड़ा अपने अंदाज में हाँ।
हाँ जी, सूफी अंदाज में। देखिए आपको थोड़ा थोड़ा एक दो मैं दिखाता हूँ कि मतलब जैसे सूफी आप पूछ रहे थे कि सूफी होता क्या है, संगीत होता क्या है, तो मैं ये सब टाइप का आपको सुनाऊंगा तो आपको समझ, आपके समझ में ज़रूर आएगा कि सूफियाना कुछ इस, इस सब टाइप का, मतलब अलग टाइप का। जैसे कि एक बिच्छू फिल्म से लिया हुआ गीत, इश्क की जंजीरों में गिरफ्तार हो न जाए, इश्क की जंजीरों में गिरफ्तार हो न जाए, प्यार हो न जाए तुझे प्यार हो न जाए, प्यार हो न जाए तुझे प्यार हो न जाए, तू अनजान मुसाफिर दूर है तेरी मंजिल, रोक न ले तन्हाई, प्यार भरा ये दिल, जुल्फों के साए में, जुल्फों के साए में, जुल्फों के साए में बेकरार हो न जाए, प्यार हो न जाए तुझे प्यार हो न जाए। ये सूफी में आता है।
मतलब कहा जाए तो एक आपका अलग गोल्ड वाला अंदाज है।
हाँ जी, बस वही बाकी।
बिहार में कहा जाए तो केवल डायमंड स्टार तो ट्रेंडिंग स्टार तो सुपर स्टार बहुत होंगे, लेकिन हमें लगता है सो उन सबसे ऊपर स्टार आप हैं।
हाँ जी, हाँ जी। अरे नहीं, ये आपका बड़प्पन है, आपकी सोच है।
हाँ। अच्छा, मतलब इस एक अलग अंदाज से गाने का ये आपका सोच कहाँ से है कि हम एक सूफी अंदाज में गाएं, एक अलग अंदाज में गाएं?
जी। ये मतलब मैं बचपन में जब मैं चौथी, तीसरी चौथी में पढ़ता था इंग्लिश मीडियम में, तो उस टाइम में मतलब मैं गुरु मानता था कुमार सानू जी को, सबसे पहले गुरु वही है मेरे।
अच्छा।
तो मैं यही सब टाइप का गीत गाता था, जैसे कि जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता था, एक ऐसी वो लड़की है जिसे मैं प्यार करता था, ये सब टाइप का गीत गाता था। लेकिन कब मुझे मतलब उस्तादों वाली गीतें मुझे पसंद आने लगी और मैंने पहला गाना एक कव्वाली, मतलब आपने सुना होगा, ये दिल आशिकाना फिल्म देखा होगा, <clears throat> आपने भी देखा होगा, उसमें कव्वाली अल्लाह अल्लाह तारीफ तेरी, तारीफ तेरी क्या सूरत तूने बनाई। तो यही सब मैंने सूफी का पहला कव्वाली मैंने यही याद किया था। और धीरे धीरे मतलब कब कुमार सानू से कब उस्तादों जी, उस्तादों की गायकी मुझे पसंद आने लगी, मुझे पता ही नहीं चला कब अजय देवगन के बालों से कब ये सब बाल हो गए मेरे घुंघराले, कुछ पता ही नहीं चला। मौसम चेंज कब कैसे हो गया कुछ समझ में नहीं आया। मतलब मेरी चॉइसें मतलब बदलती गई, बदलती गई, बदलती गई एकदम। जो संगीत का मतलब जो समंदर है उसमें थोड़ा सा भी पहुँचे हैं, पहुँच रहे हैं धीरे धीरे, मतलब पार करना भी बहुत ज़रूरी, पार तो कभी होगा ही नहीं किसी जन्म में, लेकिन कर रहे हैं। तो ये समंदर ही है मतलब समझिए। अब
अभी अभी आप किस फील्ड में वर्क करना मतलब पसंद करते हैं?
यही संगीत में ही मेरा जीवन भी और मृत्यु भी दोनों इसी में ही रहेगी।
संगीत में ही। संगीत में ही।
हाँ, लास्ट लास्ट आखिरी सांस संगीत ही है मेरा।
आपने मुंबई में आप गए थे तो किन किन स्टारों से मिले हैं?
बहुत लोगों से मिले, जैसे कि सबसे पहले मैं विपिन सचदेवा जी से मिला था, सिंगर बॉलीवुड, ओ हरे दुपट्टे वाली जानम रुक जाना, यारा यार यार का ना कभी छूटेगा, ये सब गाने उनके हैं। उसके बाद जब मैंने कुमार सानू जी से मिला तो ऐसा लगा कि मैं अपने सपनों की दुनिया में कहीं मतलब खो गया हूँ। उदित उदित नारायण जी बॉलीवुड के सबसे मीठे सिंगर, अलका याग्निक जी, अनुराधा पौडवाल जी, मतलब सबसे मिला। मीका सिंह जी, सोनू निगम साहब, सचिन तेंदुलकर जी या जैकी श्रॉफ साहब, जितेंद्र जी, मिला हूँ बहुत लोगों से।
अच्छा, इन लोगों ने आपको गानों को लेकर के क्या फीडबैक दिया है? आपको क्या लगता है उनके फीडबैक से?
मैं कभी अपने बारे में बात नहीं किया कभी, मतलब पहले दूसरे मुलाकात में मैं क, मैं कभी मैं कोई हेल्प नहीं मांगा हूँ, खाली एक उनका आदर्शक के रूप में जिसको फैंस बोलते हैं, उसी रूप में मैं जाके एक अनजान की तरह मिला हूँ, एक शब्द बात किया, उनके पैर को छुआ हूँ, आशीर्वाद लिया हूँ, एक फ़ोटो खिंचवाया और बस चला गया।
चला गया।
हाँ, लेकिन यह है कि उदित नारायण जी से मैंने बोला था कि सर मैं Sufi Singer हूँ और मैं आपको आपके चरणों में अपना आप मतलब मेरा प्रणाम स्वीकार कीजिए और मैं आपका बहुत बड़ा दीवाना हूँ और पूरे बॉलीवुड में आपसे मीठा आवाज़ किसी का नहीं लगता है। तो उन्होंने कहा अरे बाप रे, आपने क्या बात बोल दिया, ऐसे बोले तो हाथ जोड़ के उन्होंने बोला था द्विवेदी जी मैं आपको सुनना चाहूँगा, तो मैंने कहा आपके बंगले पे आके सुनाऊंगा, बस यही बात हुआ था। उसके बाद मैं इधर ही आ गया था।
मतलब बंगले पे जाने का मौका नहीं मिला।
मौका नहीं, मौका तो मिल ही जाएगा, आदमी चाहे तो ईश्वर से भी भेंट मुलाकात कर सकता है, बस उसका जज्बा सही होना चाहिए और भक्ति में दम होना चाहिए।
भगवान तो किसी भी रूप में आ ही जाएंगे, आपके भक्ति में दम होगा तो।
दम होनी चाहिए।
हाँ
मतलब कहा जाए तो भ- जो भी इंडस्ट्रीज है वो बहुत अच्छे से सिंगरों को मौका भी देती है और इनको भी मतलब कहा जाए तो बहुत ही जल्द अ, एक अच्छे प्लेटफॉर्म पे मौका भी मिलेगा और कहा जाए तो इनको भी लोग दर्शक जो भी है वो पसंद भी करेंगे, क्योंकि इनके गाने का जो अंदाज़ है एक अलग अंदाज़, और कहा जाए तो एक अलग ट्रैक, और कहा जाए तो एक अलग गाना, और जो ये गाते हैं वो गाना मतलब कि आप सुन करके एक अलग अनुभव कर पाएंगे।
जी।
और अच्छा, क्या कहना चाहेंगे वो अब हमारे दर्शकों के लिए जो आपको अभी देख रहे हैं?
बस मैं सबको सबसे पहले हाथ जोड़ के नमस्ते करूँगा, यही बोलूँगा कि मेरा गाना आप लोग को अच्छा लगता है तो कृपया करके मुझे सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए और भैया के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कोई जो भी आपके दिल में जो चयन हो, जो भी बातें हों, वो कमेंट में आप लिखिए और बताइए, मैं देखूंगा, सुनूंगा, उसका रिप्लाई दूंगा, जो होगा वो करूंगा आप लोग के लिए। और मैं यही चाहता हूं कि आप लोग ऐसे प्यार आशीर्वाद बनाते रहिए कि मैं आप लोग के उम्मीदों पे ऐसे खरा उतर के दिखाता रहूं और हर एक हर एक मंजिल को तय करता रहूं धीरे धीरे।
चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मतलब कहें तो एक अलग अंदाज में गाना, और आप लोग भी अगर चाहते हैं कि आपके द्वार पे कोई प्रोग्राम हो, कहा जाए तो कोई स्टेज शो हो जिसमें इनको बुलाएं, तो आप बेझिझक इनको बुला सकते हैं, क्योंकि इनको बुलाने के बाद से आपको ये नहीं कहना पड़ेगा कि बेटी तुम घर के अंदर चली जाओ, माँ तुम घर के अंदर चली जाओ, ये गाना सिर्फ जेंट्स के लिए है तो ये दिखावा सिर्फ जेंट्स के लिए है, ऐसा नहीं कहना पड़ेगा। क्योंकि भोजपुरी में जब ऐसा होता है, जब भोजपुरी के कुछ कुछ सिंगरें ऐसे आते हैं तो माताओं को अलग बैठना पड़ता है, भाई को अलग बैठना पड़ता है, बहन को अलग बैठना पड़ता है। मतलब कहा जाए तो कुल मिला करके अश्लीलता पूरी तरीके से भरी होती है। लेकिन आप अश्लीलता से हटना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं, कुछ अलग अंदाज दिखाना चाहते हैं, तो आप इस गोपालगंज के लाल को बुला सकते हैं। और कहा जाए तो गोपालगंज के लाल, जैसे कि आपने देखा भी होगा पंकज त्रिपाठी जी, और उसके बाद से कई सारे मतलब भो- अ, भोजपुरी इंडस्ट्री से लेकर के कहा जाए तो राजनीतिक तक, कहा जाए तो नेता से लेकर के अभिनेता तक गोपालगंज जिला ने मतलब कहा जाए तो पूरे देश दुनिया में अपना नाम रोशन किया है। तो उसी गोपालगंज जिला से हैं। तो आप जो भी दर्शक इनको बुलाना चाहते हैं, आप स्क्रीन पे दिए गए कॉन्टैक्ट डिटेल्स से आप इनको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं और इनको बुला करके आप सुन भी सकते हैं। हालांकि ये वीडियो देखने के बाद से आपको कैसा महसूस हो रहा है एक बार हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।